सरस्वती महामाए सुभे कमल लोचनी विस्वरूपी विसालाक्षी बिद्या मम बेही परमेश्वरी वसंथ पंजमी का तेवहार का महत्व और पुजाविरी साथी हम ये भी बतलाएंगे कि ये 51 सालों के बाद पहली वार पढ़ने वाला बिलक्चन से योग के बारे में और कुछ गल्तियां जो भूल कर भी इस दिन विद्यार्थियों को नहीं करनी जाएए बसंथ पंजमी मा सरस्वती का दिन है बिद्यार्थियों का दिन है मा की पुजा पुरे बिधी विदान से की जाती है इस दिन मा सरस्वती ज्यान देती हैं, बिद्या और बुद्धी देती हैं, वैसे तो मा सरस्वती कला, संगीत, सिल्प कला और बिज्यान की भी देवी हैं, अज्यान से, अंधकार से, प्रकास में ले जाने वाली, जीवन में उत्साह देने वाली मा सरस्वती, जिनकी पुझा बसंत प पंचेमी के दिन बंपऄर में दो मर्श सिंधये सब्सक्राइबुं, लैकिन यहां पर कलल से बिल्माद सब्सक्राइबुन बसंद को सभी मौसमों में सरुस्रेष्ट और राजा माना जाता है इस समें ना तो बहुत गर्मी होती है और ना ही सर्दी पेड पॉधे पर ठेर सारे रंग भिरंगे फूल लग जाते हैं सर्सों के पीले फूलों से सारा जहां चमक जाता है और इस बार बसंद पंचमी माग सुकल पंचमी की तिथी रविवार का दिन दस फरवरी को मनाया जाएगा इस दिन मा सरुसती ने अपतार लिया था ऐसा माना जाता है मा सरुसती ब्रह्मा की पत्नी के रूप में भी कहीं कहीं वर्णन आता है साथ ही सरुसती नदी के रूप में भी है रविवार यानि 9 फरवरी को ही लग जाएंगे दोपहर 12 बच कर 5 मिनट से सुरू होगा महासयोग और अभी बार 10 फरवरी को दोपहर 2 बच कर 8 मिनट तक रहेगा यानि विद्यार्थियों को इसी मध्य में पूजा कर लेनी चाहिए दस फरवरी को दोपहर दो बचकर आठ मिनट के पहले आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और पूजा करने का सबसे सुम महुर्थ होगा सुबहर छे बचकर चालिस मिनट से लेकर दोपहर बारा बचकर बारा मिनट तक यह सबसे ज़्यादा सुम महुर्थ है और अपनी सुबिधा के अनुसार आप सुबह असनान कीजिए सुक्ष वस्त धारन कीजिए और बिना नहाए कुछ मत खाईएगा साथ ही इस दिमास रस्ती की आरादना कीजिए आपके पास जितने भी कॉपी हैं बुक हैं पेन हैं सब कुछ आप मां के पास चर्णों में रखें उन पे पंडी जी से कहें थोरे से चावल और पुस्प और पीट कर दें आपके जो आपने नए पैन रखे हैं उसमें कहिए अब मौली धागा बांदेंगे और ये मौली धागा लगा हुआ पेन से आप एक्जाम दीजिए जो चोटे बचे हैं उनका बिद्या आरम भी इसी दिन से किया जाता है क्योंकि ये बहुत सूप दिन होता है बिद्या बुद्धी गरहन के लिए इस दिन मा लक्षमी जी और भगवान स्री गनेज जी की भी पूजा की जाती है वैसे भी बिना गनेज जी की तो पूजा आर करने हैं दोस्तों कि आपको पता है इस दिन भगवान सिब जी का तिलक चड़ाया जाता है उनको और इस दिन से गुलाब गुलाल खेलने का आरम्ब हो जाता है फगवा के गीतों के साथ और अबीर खेलने की शुरुआ तो हो कीजिएगा सात्विक भोजन का मतलब है लहसन प्याज मत खाईएगा इस दिन जगड़ा लड़ाई वाद विवाद मत कीजिएगा और विद्यार्थियों के लिए खास इस दिन पढ़ाई करनी चाहिए पता है ना आपको एक दिन आप पढ़ाई मत कीजिए मस्ती कीजिए जो पढ़ा हुआ है उसे ही आभियात कर ले और मा की अरादना कीजिए इस दिन भूल कर भी किसी भी पेड़ पौधे को मत काटिए क्योंकि बसंद का मौसम ही होता है हर्याली का मौसम और आप पूजय कैसे कीजिएगा सुभा असनान कड़के पिले वर्स्तरधारन करें उत्तरपुर में मा सरसती की तस्वीर यह मुर्थी रखिए और सफेद चंदन अरपित करें पिले सफेद पुसप अरपित करें और मंत्र है ओम एंग सरसते नमह इस मंत्र का जितना जादा हो जब करें कम से कम पाफ बार तो जरूरा जीएगा फ Prix they सब पूरी निश्ठा से पूजा कीजिके मास अर शệc है दोड़ाई में मिमल लगेगा पढ़ा याद रहेगा और मा की महरवानी किरफाधस्ति तह पे रहेगी हम फिर मिलेंगे वीदियो पसंद आ लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हम फिर मिलेंगे धन्यवाद